और रुक करेंगे इस वक्त कन्नौज का। अगली खबर कन्नौज से है। वहाँ पर आपको बता दें, कन्नौज में पीएम आवास योजना में भ्रष्टाचार करने का मामला सामने आया है। बताया जा रहा है कि गरीबों को धन ना देकर अमीरों को यहाँ पर घर दिए जा रहे हैं। साथ ही आपको बता दें कि जो गरीब कच्चे घरों में रह रहे हैं उनके लिए घर नहीं दिया जा रहा है। वहीं पक्के मकानों में रहने वाले अमीरों को यहाँ पर घर मुहैया कराया जा रहा है। प्रधानमंत्री आवास योजना में साठगांठ कर अपात्रों को लाभ दिया जा रहा है। और वहीं आपको बता दें, कच्चे आवासों में जो लोग रह रहे हैं इन लोगों को घर नहीं दिए जा रहे हैं और जो लोग पात्र नहीं हैं उनको घर मुहैया कराए जा रहे हैं। पक्के आवास में रहने वाले अमीर लोगों को यहाँ पर आवास दिए जा रहे हैं। और इसमें साठगांठ का मामला भी सामने निकल कर आ रहा है। जो कच्चे मकान में रह रहे हैं उनको आवास नहीं दिए जा रहे हैं। इसके साथ ही आपको बता दें, ग्राम विकास ग्राम विकास के परियोजना निर्देशक सुनील कुमार ने बताया है कि अपात्रों को आवास देने की शिकायत आई थी, जिसके बाद डीएम कन्नौज के निर्देशानुसार जांच कार्रवाई की जा रही है और इस मामले में जल्द से जल्द दोषियों को कड़ी कार्रवाई की जाएगी। वहीं आपको बता दें कि योजना में गड़बड़ी करने वाले दो पंचायत सचिव को सस्पेंड भी कर दिया गया है। कई आवास संज्ञान में आए हैं और जिनमें आपको बता दें कि मामले की लेकर अब जांच पड़ताल की जा रही है और भी जो लोग इसमें दोषी पाए जाएंगे उनको खिलाफ भी कार्रवाई की जाएगी। आपको बता दें कि पीएम आवास योजना के तहत जो लोग पात्र हैं उनको आवास नहीं मिल रहे हैं, जो लोग अपात्र हैं, जिनको मकान है पहले से पक्के मकान हैं, जिनको नहीं देना चाहिए उनको मकान मुहैया कराए जा रहे हैं, वो भी साठगांठ के तहत। और रुख करेंगे अगली खबर का। आपको बता दें कि उत्तरी दिल्ली के सिंधु गांव के नाले में शव मिलने से हड़कंप मच गया है। आपको बता दें कि किसान आंदोलन की वजह से दिल्ली पुलिस ने सिंधु गांव का मेन रास्ता बंद कर रखा है, जिसकी वजह से लोग अपनी जान जोखिम में डालकर इस रास्ते का इस्तेमाल कर रहे हैं। साथ ही किसान आंदोलन को लेकर काफी लंबे समय से आने जाने के रास्ते पर दिल्ली पुलिस ने नाकाबंदी कर रखी है, जिसकी वजह से लोग नाले की पगडंडी से होते हुए घर जाते हैं और ऑफिस के काम के लिए बाहर जाते हैं। वहीं आपको बता दें कि यहां से अन्य गांव के लोग भी अपने घरों के लिए निकलते हैं। बताया जा रहा है कि दो दिन पहले ही ये युवक सिंधु बॉर्डर के पास से निकल, नाले से के पास से निकल रहा था, जिसकी वजह से जिसकी सूचना नरेला थाना पुलिस को दी गई थी, लेकिन उस दौरान गोताखोर भी बुलाए गए, लेकिन उसका कुछ पता नहीं चला। ये युवक नाले में गिर गया था, लेकिन आपको बता दें कि इसकी पूरी सूचना लोगों ने पुलिस को दी थी, गोताखोर की टीम भी पहुंची, लेकिन इस दौरान आपको बता दें कुछ भी पता नहीं चला है। वहीं कुछ दिनों बाद सुबह के वक्त शव आपको बता दें कि सिंधु गांव के पास मिला है। सूचना मिलने पर पहुंची पुलिस मामले की छानबीन में जुट गई है। तो आपको बता दें कि युवक का शव
एक बाइक गिर गई थी तो हम रास्ता खुलवा समस्या ये समस्या ये है आप ही देख लो यहाँ के कोई रास्ता ही है उसका।
कितने हादसे हो गए आपके यहाँ?
गाड़ी गाड़ी घोड़े का रास्ता है ये। अभी आपने देखा एक लाश मिली है यहाँ। परसों परले दिन एक टेंपू गिर गया था एक बाइक गिर गई थी तो हम रास्ता खुलवाने के लिए वो है। अगर ये रास्ता प्रशासन नहीं खोल लगा तो हम गांव के इकट्ठा हो गए और तो इनकी बिरान माटी करेंगे वहाँ तोड़ फोड़ करेंगे कहता हमारा रास्ता खोल दो बस। और नहीं खोल दे तो हमें हमें बता दो कि भाई हम रास्ता इसलिए नहीं खोल रहे जो हमारे से हुआ गांव वालों से हम कर दें।
ऐसा जी ये सरकार ने खाम खा रास्ते बंद कर दिए, रास्ते खोल दे तो किसान कुछ नहीं कहते हैं, लेकिन ये खाम खा ही रास्ते इन्होंने बंद कर रखे हैं परेशान करने के लिए। और इतनी परेशान आ रही है, दो दो किलो तो हम मिट्टी खा के जाते हैं। अभी एक लाश मिली है, रात को दस बजे यहाँ से निकलते हैं, ये नहीं पता कि हम कब फिसल जाएंगे और कब मर जाएंगे। या तो हमें कोई दूसरा अलग से रास्ता बना दे या कुछ हम बहुत ज़्यादा पर ऐसा जी ये सरकार ने खाम खा रास्ते बंद कर दिए, रास्ते खोल दे तो किसान कुछ नहीं कहते हैं, लेकिन ये खाम खा ही रास्ते इन्होंने बंद कर रखे हैं परेशान करने के लिए। और इतनी परेशान आ रही है, दो दो किलो तो हम मिट्टी खा के जाते हैं। अभी एक लाश मिली है, रात को दस बजे यहाँ से निकलते हैं, ये नहीं पता कि हम कब फिसल जाएंगे और कब मर जाएंगे। या तो।